हेलो फ्रेंड्स, आप देखना शुरू कर चुके हैं इस यूट्यूब चैनल का video tutorial series master class software engineering and programming languages. यह भी वीडियो जो है वो chapter four data structure and management है। इसका टॉपिक फोर मैं बता रहा हूँ आपको इस वीडियो में, trace and insert operations on tree और Hierarchy Data Structure, जो हमारा सबसे ज़्यादा यूज़ होता है। हम अपने एप्लीकेशंस में डेटाबेस पे या डेटाबेस की टेबल्स पे क्लाइंट एंड प्रोग्रामिंग के थ्रू सबसे ज़्यादा हम इसी का यूज़ करते हैं, सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, वाइडली यूज्ड है ये वाला Data Structure. आपको इस वीडियो के हो सकता है मटेरियल आपको समझ में ना आए, क्योंकि अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो आप पहले प्रीवियसली सारे वीडियोस को पहले एक बार देख लीजिए, तो आपको ये वीडियोस जल्दी समझ में आ जाएगा और क्लियर भी हो जाएगा। साथ ही साथ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि आपको सभी वीडियो ट्यूटोरियल्स के अलर्ट्स आपको मिल सकें। हम स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मैं आपको ट्री और Hierarchy के बारे में बता देता हूँ। हम टेबल के अंदर जो हमारा डेटाबेस जो सेव हो रहा है वो किस फॉर्मेट में सेव होता है, जो आपको मैंने प्रीवियस टॉपिक में भी बता चुका हूँ कि वहाँ पर हमारा आईडी होता है और पेरेंट होता है, बस। लिंक लिस्ट में या अरे में, अरे में क्या हो रहा था, अरे में जो नेक्स्ट पॉइंटर है या चाइल्ड पॉइंटर है या नेक्स्ट पॉइंटर है या प्रीवियस पॉइंटर है वो जस्ट आगे पीछे वाला है, ठीक है, उसके अंदर पॉइंटर्स नहीं होते हैं। लेकिन लिंक लिस्ट में हम क्या कह रहे थे, लिंक लिस्ट में हम दो कॉलम और ले रहे थे जिसमें नेक्स्ट पॉइंटर्स था और प्रीवियस पॉइंटर था, बट उसके अंदर इंसर्ट ऑपरेशंस और इंसर्ट ऑपरेशंस और जो दूसरे ऑपरेशंस थे ट्रेसिंग ऑपरेशंस, ये बहुत कॉम्प्लेक्सिटी थी उनके अंदर, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी यूज हो रही थी। तो हमने उस कॉम्प्लेक्सिटी का उसका जो रिजोल्यूशन है वो किसके व्यू में हम लेकर आए हैं, ट्री के अंदर हम उसको ले सकते हैं या Hierarchy के अंदर हम उसके अंदर ले सकते हैं। तो हमें जस्ट पेरेंट डिफाइन करना है, just parent, just parent define करना है और हम इसमें एन एलिमेंट्स चाइल्ड एलिमेंट्स हो सकते हैं, जबकि अरे के अंदर और ट्री व्यू के, अरे के अंदर और लिंक लिस्ट के अंदर ये पॉसिबल नहीं है। अब डेटा कॉलम कितने भी हो सकते हैं, हमारे डेटा कॉलम्स कितने भी हो सकते हैं। <clears throat> क्या करेंगे अब हम, मैं एक डमी एंट्री कर देता हूँ। वन नंबर हमने डाल दिया होम पेज, ठीक है, टू नंबर डाल दिया हमने अबाउट पेज, सॉरी।
वन नंबर है, इसका पेरेंट ज़ीरो है, टू नंबर है, इसका पेरेंट ज़ीरो है। वन नंबर का डेटा हो गया होम पेज, अबाउट पेज। अब अबाउट पेज के अंदर जो मेरा चाइल्ड पेज आ रहा है थ्री नंबर और फोर्थ नंबर आ रहा है, means about company, about company means इसका पेरेंट क्या हो जाएगा, टू नंबर पेरेंट हो जाएगा। ये मेरा डेटाबेस का स्ट्रक्चर है, टू नंबर का data structure, two number parent हो जाएगा, टू नंबर पेरेंट हो गया, प्लस मैंने ले लिया कंपनी की डिटेल और फाउंडर की डिटेल। मीन्स अब यह हम इसको ग्राफिकली अगर रिप्रेजेंटेशन देखेंगे तो होम होम है, होम का चाइल्ड नहीं है, नहीं है। फिर अबाउट देखेंगे, अबाउट के दो चाइल्ड हैं, एक कंपनी और एक फाउंडर, ठीक है। फर्दर इनके भी पेरेंट्स और चाइल्ड्स हो सकते हैं, फर्दर इनके भी चाइल्ड्स हो सकते हैं। मीन्स हम यहाँ पर parent is equal to zero means it is a top element या एंट्री एलिमेंट। जैसे हम नेविगेशंस अगर हम बना रहे हैं या कैटेगराइजेशंस अगर हम बना रहे हैं तो वहाँ पर भी हम इस तरह की ट्री व्यू या Hierarchy व्यू हमारा यूज होता है। अब थ्री का भी फर्दर कंपनी में भी थ्री का फर्दर होना हो सकते हैं, कंपनी को भी फर्दर उसके सब चाइल्ड्स हो सकते हैं। Our vision, our mission, vision हो गया, मिशन हो गया, थ्री के भी मतलब फिफ्थ नंबर एलिमेंट और सिक्स्थ नंबर एलिमेंट, जहाँ जिसका पेरेंट हो गया तीन नंबर, तीन नंबर हम एक पे दे रहे हैं विजन और एक पे दे रहे हैं मिशन, ठीक है। तो Data Structure जो Hierarchy Data Structure है या ट्री व्यू Data Structure है, it is a real life example. यहाँ की जैसे हम नेविगेशंस अगर हमको बनाना है, कैटेगराइजेशंस हम ले रहे हैं, प्रोडक्ट्स की लिस्टिंग अगर हम ले रहे हैं कि भाई इसका है, इसके अंदर इसका है, इसके अंदर ये है, तो जो हमारा लिंक लिस्ट के अंदर जो चीज़ नहीं हो पा रही थी कि हमें उसमें मल्टी कॉलम पॉइंटर्स लेना पड़ रहे थे, नेक्स्ट पॉइंटर्स लेना पड़ रहे थे, इसके अंदर हम पेरेंट्स, पेरेंट्स का कंसेप्ट लेके चल रहे हैं। और अगर हमें एक, एक के अंदर एक ही चाइल्ड हो सकता है, एक के अगले के अंदर एक, एक ही पेरेंट एक ही चाइल्ड हो सकता है, तो हम वहां पर क्या करेंगे, वहां पर आ, हम यहाँ पर कंस्ट्रेंट डाल देंगे कि ऑलरेडी उसका पेरेंट्स, पेरेंट्स डिफाइंड है, तो हमें आ, आ, जैसे वन के, वन के, वन के अंदर कोई भी नहीं है, टू का है, टू के दो चाइल्ड आ रहे हैं, तो हम अगर ऑलरेडी उसका चाइल्ड डिफाइंड है, मतलब ऑलरेडी अगर डला हुआ है, तो हम उसकी अगली टेबल का रो इंसर्ट नहीं कर सकते। तो ऐसा हम उस पर कंस्ट्रेंट लगा सकते हैं, टेबल कंस्ट्रेंट या डेटाबेस कंस्ट्रेंट उस पर हम लगा सकते हैं कि ऑलरेडी अगर उस पर किसी पेरेंट्स पे, किसी चाइल्ड पे उसका पेरेंट अगर इंसर्ट डले, डला हुआ है, ऑलरेडी डला हुआ है, तो हम उस पर हम अगला नहीं डिफाइन कर सकते। लेकिन ऐसा ये भी एक रेयरली यूज्ड है, उस केस में भी हम है ना सिर्फ टेबल्स का यूज कर लेते हैं, अरे का यूज कर लेते हैं, array type of SQL table का यूज कर लेंगे, हम इसका फिर यूज नहीं करेंगे। लेकिन क्योंकि ऐसा रेयरली होता है, अरे भी हमारा रेयरली यूज होता है, तो हमें Hierarchy या ट्री व्यू Hierarchy या Data Structure टेबल यूज होगी। मीन्स अगर हमें कोई नया इंसर्ट करना है तो नया इंसर्ट करना है, किसी के बीच में इंसर्ट करना है, तो हमें कुछ नहीं करना। हमने सेवेंथ नंबर एक इंसर्ट करा, हम बोलना चाह रहे हैं, हम हम चाह रहे हैं कि आ, कंपनी के बीच में एक और एक और ऑप्शंस इंसर्ट हो जाए, कंपनी के बीच में एक और ऑप्शंस इंसर्ट हो जाए। मींस कंपनी के बीच में मैं चाहता हूँ एक इन्वेस्टर का है ना आ, बीच में एक एलिमेंट इंसर्ट हो जाए, तो हम कुछ नहीं करेंगे। सेवेंथ नंबर का पेरेंट्स कौन सा है, सेवेंथ नंबर का हम पेरेंट बनाना चाह रहे हैं टू नंबर, या कंपनी वाले को three number, that is three number, that is three, that is two, that is three, और फाउंडर वाला जो है that is four number, three number, four number, ठीक है। तो हमारा सेवेंथ नंबर का पेरेंट हो जाएगा थ्री, ठीक है, और सेवेंथ नंबर का पेरेंट हो गया थ्री, और इन दोनों का पेरेंट हो जाएगा सेवन। किन दोनों का, विजन और मिशन वाले का जो पेरेंट हो जाएगा वो हो जाएगा सेवन। हमारे बीच में एलिमेंट इंसर्ट होगा। तो इसका जैसे अगर सिंपल सा अगर हमें ऑपरेशंस बनाना है तो एक बार हमने सेवन नंबर न्यू इंसर्ट कर लिया जिसमें पेरेंट हमने थ्री डिफाइन कर दिया, फिर हमें ना अब हमें फाइव और सिक्स का पेरेंट जो है सेवन बनाना है तो फाइव और सिक्स का पेरेंट जो है सेवन बन जाएगा। हमें एक बार फाइव अपडेट करना पड़ेगा, एक बार सिक्स अपडेट करना पड़ेगा। और इसका सेट ऑफ ऑपरेशंस भी हम बना सकते हैं, लेकिन सेट ऑफ ऑपरेशंस की बजाय एक एक क्लाइंट के लिए भी इजी होना चाहिए ना, उसको भी इजी होना चाहिए समझने के लिए, उस ऑपरेशंस को आप परफॉर्म करने के लिए। तो बेस्ट वन ये होता है कि सर आप तो जिसको आप है ना न्यू इंसर्ट करना है, अपडेट करना है, चेंज करना है, तो आप तो जस्ट पेरेंट चेंज करो, जस्ट पेरेंट चेंज करो, वो ऑटोमेटिकली वहां पर रिफ्लेक्शंस में आ जाएगा। जैसा कि वर्डप्रेस के अंदर कैटेगरी का एक ऑप्शन हमको दिखता है, पेरेंट चाइल्ड्स का एक ऑपरेशन दिखता है। इसके लिए भी लोगों ने अब ड्रैग एंड ड्रॉप फैसिलिटीज बना ली हैं, जहां पर आप ड्रैग करके अपने एलिमेंट्स को किसी का चाइल्ड पेरेंट चाइल्ड पेरेंट्स आप Hierarchy वहां पर मेंटेन कर सकते हैं ड्रैग एंड ड्रॉप फॉर्मेट में। कुछ इस तरीके से ड्रैग एंड ड्रॉप बना सकते हैं। या हम जैसे फॉर्म्स का फ्लो ऑफ फॉर्म्स बनाते हैं, फ्लो ऑफ फॉर्म्स बनाते हैं जहां पर एक फॉर्म्स की लॉगिन फॉर्म होता है, लॉगिन फॉर्म से डैशबोर्ड खुलेगा, डैशबोर्ड से फिर क्या क्या ऑप्शंस खुल सकते हैं उसके चाइल्ड, फिर उसके अंदर कौन कौन से फॉर्म्स होंगे, फिर उसके अंदर कौन कौन से फॉर्म्स होंगे, एंड कहाँ पर जाके एंड चाइल्ड कौन सा होगा, वो ड्रैग एंड ड्रॉप फैसिलिटीज में अवेलेबिलिटी करा दी है। तो ये स्ट्रक्चर इसलिए भी यूज करना रहता है हमको कि जब हम हमारे पास है ना ग्राफिकल यूजर इंटरफेस में हमने एसआरएस के टाइम पे या सिस्टम डिजाइन पे हमने फ्लो ऑफ फॉर्म्स बना लिया या डेटा फ्लो डायग्राम बना लिया, डेटा फ्लो डायग्राम बना लिया, तो अब हमें फोल्डर स्ट्रक्चर भी जो है उसी के अकॉर्डिंग हमें लेना पड़ेगा ताकि हमें उस डिजाइन के पर हम स्टिक रहें। इस डिजाइन के अकॉर्डिंग हमारा फोल्डर स्ट्रक्चर भी वर्क करेगा एज वेल एज हमारा उस पर्टिकुलर कहीं कोई सेगमेंट में या पर्टिकुलर चीज़ जगह पे हमारा टेबल्स, डेटा टेबल्स जो एसक्यूएल टेबल है, एसक्यूएल टेबल में यहाँ पर क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि हम यहाँ पर डीबीएमएस टेबल की बात कर रहे हैं। तो डी एसक्यूएल टेबल जो डीबीएमएस टेबल है उसके अंदर हमारा डेटा तो टेबल के फॉर्म में सेव होता है, लेकिन हम उसको ग्राफिकली कैसे ले सकते हैं और ऑपरेशनली उसको कैसे यूज कर सकते हैं, वो चीज़ हम टेबल ऑपरेशन या Hierarchy ऑपरेशंस को हम ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं। हमारा बहुत मैक्सिमाइज मैक्सिमम है ना यही Data Structure यूज़ होता है। क्योंकि लिंक लिस्ट के अंदर क्या प्रॉब्लम थी, लिंक लिस्ट के अंदर हमें दो कॉलम मेंटेन करना पड़ रहा था, उसका पेरेंट पेरेंट पॉइंटर और उसका नेक्स्ट एलिमेंट पॉइंटर हमें मेंटेन करना पड़ा था। और अरे के अंदर क्या प्रॉब्लम आ रही थी, अरे के अंदर ये प्रॉब्लम थी कि हमें अगर बीच में कहीं कोई इंसर्ट करना है तो उसके बाद वाले जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको हमें सरकाना पड़ रहा था, उनको मूव ऑन करना पड़ रहा था। और अगर मिलियंस ऑफ डेटा होगा तो लिंक लिस्ट और Data Structure, अरे जो Data Structure है और लिंक लिस्ट Data Structure, इन दोनों की जो हैंडलिंग है वो प्रॉब्लमेटिक होती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक्स होती है, क्लाइंट्स के लिए भी प्रॉब्लमेटिक होती है और यूज़र के लिए भी प्रॉब्लमेटिक होती है। तो उसका सॉल्यूशन क्या चीज़ है, उसका सॉल्यूशन, बेस्ट सॉल्यूशन जो सबसे ज़्यादा मैक्सिमाइजली हमारा जो Data Structure यूज़ होता है वो Tree व्यू होता है। अब इसी के अंदर जो नेक्स्ट पॉइंटर आ जाता है, नेक्स्ट ऑप्शन, नेक्स्ट ऑपरेशन जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, it's called sorting. Sorting means हमें ऑर्डरिंग में करना है, ordered by A to Z, ordered by numeric में, ordered by alphabetic, ordered by, अब वो चाहे Tree व्यू के फॉर्म में हो, चाहे टेबल्स के फॉर्म में हो, चाहे अरे के फॉर्म में हो, चाहे लिंक लिस्ट के फॉर्म में हो। तो हम अरे और लिंक लिस्ट में तो हमारा ट्रेसिंग बहुत कॉम्प्लेक्स है, ट्रेसिंग हमारा बहुत कॉम्प्लेक्स होता है, हमें इंसर्ट ऑपरेशन बहुत कॉम्प्लेक्स है, तो हम अपने क्लाइंट्स के लिए भी उसको विजुअलाइज कराना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो हम सबसे ज़्यादा कौन सा यूज़ कर रहे हैं, Tree का यूज़ कर रहे हैं, Tree व्यू वाला यूज़ कर रहे हैं। तो हम कौन कौन किसके अंदर हम सॉर्टिंग ऑर्डर का, ऑर्डरिंग का हम कौन कंसेप्ट यूज़ करेंगे, वो जस्ट हम जो यूज़ करेंगे वो सिर्फ और सिर्फ Tree या Hierarchy Data Structure के अंदर ही हमें सॉर्टिंग ऑपरेशंस की हमें ज़रूरत पड़ती है। अरे ऑपरेशंस की भी ज़रूरत पड़ती है कि अगर हमें आ, कोई ऑलरेडी हमने डेटा एसक्यूएल टेबल से डेटा उठा लिया, लेकिन अब हमें यूज़र्स को वहीं यूज़र्स को वहीं बिना एसक्यूएल क्वेरी को कॉल किए बगैर हमें यूज़र को वहीं ordered by product pricing, ordered by product title, ordered by product review, वहीं के वहीं को वहीं के वहीं हमें दिखाना है। हमें बार बार एसक्यूएल को कॉल नहीं करना है, एसक्यूएल टेबल को कॉल नहीं करना। तो वो कौन सा हम उसके अंदर जो टेबल्स हमें जो डिस्प्ले में आती है वो किस फॉर्म में आती है, अरे के फॉर्म में आती है, और हमें उस अरे के अंदर हमें उसका सॉर्टिंग ऑर्डर्स ऑपरेशंस हमें मेंटेन करना पड़ता है, चलाना पड़ता है। ठीक है, कैसे करते हैं अरे वाला मैं आपको सॉर्टिंग सॉर्टिंग ऑर्डर अगले टॉपिक में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। Tree व्यू के अंदर हमें एक और कॉलम लेना पड़ता है ऑर्डरिंग के लिए, ऑर्डर कॉलम लेना पड़ता है, ऑर्डरिंग कॉलम हमें लेना पड़ता है, और अरे के अंदर और सॉर्टिंग के लिए ऑर्डर कॉलम हमें नहीं लेना पड़ता, उसके अंदर सेल्फ हो सकता है। बट हमें ट्री वाले में एक और कॉलम हमें लेना पड़ता है, ऑर्डरिंग कॉलम, जहां पर हम ऑर्डर्स उसका मेंटेन करते हैं। उसका हम क्या चीज़ मेंटेन करते हैं, सॉर्टिंग ऑर्डर्स मेंटेन करते हैं। मतलब उसका जो चाइल्ड एलिमेंट है वो पहले कौन सा आएगा, सेकंड कौन सा आएगा, थर्ड कौन सा आएगा, फिफ्थ कौन सा आएगा, उसके लिए हमें एक कॉलम मेंटेन करना पड़ता है जिसको हम ऑर्डरिंग कॉलम या कोई भी एक कॉलम का नाम नाम लेके हम उसको एक और कॉलम हमको सॉर्टिंग्स के लिए इस्तेमाल करना पड़ता है। तो सॉर्टिंग्स जो है बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। अब इसी के अंदर ट्री व्यू में या Hierarchy व्यू में आपको एक एक और टाइप का Data Structure होता है जो कि कहलाता है Mesh Data Structure. वो भी मैं आपको इसी में एक्सप्लेन कर देता हूँ। जैसा कि मेश Mesh Data Structure क्या होगा, हो सकता है, वो ये हो सकता है कि हम इसमें क्या कर रहे हैं, हमारा इस टेबल टेबल स्ट्रक्चर में क्या हो रहा है, मैं आपको ग्राफिकल में समझाने की कोशिश करता हूँ कि यहाँ पर ये कई सारे चाइल्ड्स का एक ही पेरेंट्स पॉसिबल है। मींस कई सारे चाइल्ड्स का एक ही पेरेंट्स पॉसिबल है, ठीक है। जैसे कि अगर मैं Hierarchy या ट्री व्यू की बात करूं तो एक हमारा एलिमेंट है, वन नंबर एलिमेंट हमने ले लिया, उसके तीन चाइल्ड हो गए, इसके भी चाइल्ड हो गए, ठीक है। अब यहाँ पर फाइव और सिक्स का पेरेंट क्या है, एक ही पेरेंट है, लेकिन टू के कितने चाइल्ड्स हैं, दो चाइल्ड हैं। वन के कितने चाइल्ड हैं, तीन चाइल्ड हैं, पर इन तीनों इन तीनों के जो इसका पेरेंट एक ही है, इसका पेरेंट एक ही है, इसका पेरेंट एक ही है। लेकिन जहां पर मल्टीपल पेरेंट्स हों उस it's called mesh data table, mesh mesh data structure. Meshing हम कर रहे हैं, मेशिंग मतलब हम इसका या किसी भी एलिमेंट का जो पेरेंट है वो भी एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स हो सकते हैं। तो एन नंबर ऑफ एलिमेंट्स करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हम यहाँ पर टेबल स्ट्रक्चर हम कैसा ले रहे थे, एक आईडी कॉलम ले रहे थे और एक पेरेंट्स कॉलम ले रहे थे, है ना, पेरेंट्स कॉलम ले रहे थे, मल्टीपल पेरेंट्स, मल्टीपल पेरेंट्स। तो मल्टीपल पेरेंट्स की हम हैंडलिंग किस तरीके से करते हैं, जो हमारा मल्टीपल पेरेंट्स का जो हमारा डेटा वैल्यूज जो डलेगा वो किसी सेपरेट सेपरेशंस के साथ डलेगा। सेपरेशंस के साथ कैसे, सेपरेशंस के साथ कैसे, twenty four semi colon twenty three means twenty four और twenty three both are parents of this elements. Means इसकी अगर ट्वेंटी फाइव, मतलब इसको फिर से एक्सप्लेन करता हूँ।
मीन्स जो हमारा पेरेंट्स टेबल के अंदर, पेरेंट्स कॉलम के अंदर जो डेटा डलेगा वो सेपरेशंस के साथ डलेगा। मीन्स टू का, थ्री का, फोर का, मतलब टू का मान लीजिए कि पेरेंट जो है एट नंबर भी है या सिक्स नंबर भी पेरेंट है, सिक्स नंबर भी पेरेंट है, तो टू का जो पेरेंट डलेगा, पेरेंट कौन सा डलेगा, एक तो वन नंबर पेरेंट है और एक सिक्स नंबर पेरेंट है, तो वो किसी सेपरेशंस के साथ डलेगा। सेपरेशंस के साथ मतलब हमें इसमें अब multiple column, n number of columns नहीं बनाना है, उसमें हम सेपरेशंस का यूज करेंगे। सेपरेशंस का कौन सा सेपरेशंस, कोई भी एक सेपरेशन ले लेंगे, जैसे मैं सेमी कॉलन का ज्यादातर यूज करता हूँ, ठीक है। अब सिर्फ इतने से काम नहीं चलेगा, आपको सेपरेशंस में प्री सेपरेशंस और पोस्ट सेपरेशंस भी लेना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि अब टू का मुझे पेरेंट डिफाइन करना है, पेरेंट फाइंड आउट करना है, तो पुश, पुश होगा, लास्ट एलिमेंट और first element push and pop होगा, मतलब पॉप हो जाएगा, रिमूव हो जाएगा। Then उसके बाद स्प्लिट फंक्शन चलेगा, तो मुझे वन एलिमेंट और सिक्स एलिमेंट मिलेगा, जो it's called parents of two, ठीक है। लेकिन parents of two as well as अब मुझे सिक्स का चाइल्ड ढूंढना है, सिक्स का चाइल्ड ढूंढना है, तो मैं कैसे ढूंढूँगा सिक्स का चाइल्ड? सिक्स का चाइल्ड कैसे ढूंढूँगा, जहाँ वेयर क्लॉज में लगा दूँगा where, where parent like, parent like percent, percent parent like क्या होगा, सेमी कॉलन और सिक्स। डेट ऑपरेशन हम वेयर क्लॉज में हम लगाएँगे कि जिधर, अ, आगे पीछे कुछ भी हो हमें मतलब नहीं है, बट सेमी कॉलन, सेमी कॉलन और बीच में आईडी नंबर। अब हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, मान लीजिए कि अगर हमने इस तरीके से ऑपरेशंस को नहीं करा, हमारा ये, अ, पोस्ट और प्री हमने सेमी कॉलन का इस्तेमाल नहीं करा, अब क्या होगा, अगर हमने सिर्फ, अ, सिक्सटी सिक्स अगर हमने फाइंड आउट करा, semi colon in between sixty six अगर हमने सेमी कॉलन को फाइंड आउट करा, अगर लास्ट एलिमेंट सिक्स वाला हुआ, सिक्सटी सिक्स हुआ, लास्ट एलिमेंट सिक्सटी सिक्स हुआ या फर्स्ट एलिमेंट वन सिक्स हुआ, तो क्या होगा, वो वन सिक्स वाले को भी उठा लेगा और सिक्सटी सिक्स वाले को भी उठा लेगा, तो क्या होगा, इट इज रॉन्ग। तो हमारा ऑपरेशन जो है, हमारा जो वेयर क्लॉज होगा वो रॉन्ग हो जाएगा। तो हम प्री सेम प्री पॉइंटर भी हम सेपरेटर लेंगे और पोस्ट पॉइंटर भी हम सेपरेटर लेंगे, मतलब हर एक ID between in between of separation ही आएगा, ताकि हम उसमें वेयर क्लॉज लगा के हम उसके पेरेंट्स को फाइंड आउट कर सकें। इट मीन्स कि आपने देखा होगा कि जैसे हम पोस्ट डाल रहे हैं या प्रोडक्ट्स डाल रहे हैं, वो इस कैटेगरी पे भी डिस्प्ले में आना चाहिए और इस कैटेगरी पे भी डिस्प्ले में आना चाहिए, इस कैटेगरी में भी डिस्प्ले आना चाहिए। तो अब इसका उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स का पेरेंट कैटेगरी कौन कौन सी हो गई, टू भी आ गई, सिक्स भी आ गई और नाइन भी आ गई। तो हम उसको किस ऑपरेशंस में हम डालेंगे, इन बिटवीन उनकी सारी आईडी जो डालेंगे वो सेपरेशंस के बीच में डालेंगे।
जितनी भी आईडी डालेंगे, जैसे मुझे टू डालना है तो semi colon two semi colon between आ गया, सिक्स डालना है तो सिक्स सेमी कॉलन इसके बीच में भी सेपरेशन आ गया, नाइन डालना है तो नाइन सेमी कॉलन, मीन्स पोस्ट और प्री दोनों कोई भी आईडी दो सेमी कॉलन्स के बीच में ही रहेगी। अब हम यहाँ पर डबल सेमी कॉलन नहीं करेंगे, वो अननेसेसरी हो गया, उसका कोई सेंस नहीं है, ठीक है। अब ये टेस्टेड टेस्टेड ऑपरेशन है for mesh operate mesh data structure के लिए। तो Mesh Data Structure और टेबल Data Structure में बस इतना डिफरेंस है कि Mesh Data Structure में पेरेंट्स भी, एन नंबर ऑफ पेरेंट्स भी हो सकते हैं, जिसका मैंने आपको एक एग्जांपल बताया। E-Commerce की एप्लीकेशन अगर हम बना रहे हैं और उसमें एक ही प्रोडक्ट्स मल्टीपल कैटेगरीज में जब डिस्प्ले कराना हो तो हमें उसके लिए Mesh Data Structure के बारे में हमें पता होना चाहिए। और उसके अंदर भी जो सिंपलेस्ट वे होता है कि हम चेक बॉक्स में हम अपनी कैटेगरीज को चेक चेक करवा रहे हैं, चेक करवा रहे हैं, और जितने भी चेक्ड ऑपरेशन है उनको हम सेपरेटर के आईडी के बीच में इस पैटर्न में बना के उसको हम सेव कर दे रहे हैं। तो इसके भी मल्टीपल ऑपरेशंस हमारे पास प्री डिफाइंड होने चाहिए Data Structure के, सभी Data Structure के प्री डिफाइंड आपके पास फंक्शंस और मेथड्स अवेलेबल होना चाहिए, जहां पर आपको उस ऑपरेशंस का ये बनाना है, मेश का बनाना है। और ये ट्री व्यू, Hierarchy व्यू जो हमारा Data Structure है और Mesh Data Structure सबसे वाइडली और आज के करंट एरा में सबसे ज्यादा यूज्ड होती है, सबसे ज्यादा मतलब ट्री का भी हम सबसे ज्यादा यूज करते हैं। अगर कैटेगरीज का एक एग्जाम मैंने आपको एग्जांपल बताया, और मेश का भी हम एग्जांपल जो मैंने आपको बताया कि E-Commerce की एप्लीकेशंस में या वेबसाइट में हम यूज करते हैं। अब कितने टाइप्स के आपको Data Structure पता चल चुके हैं? आपको एक अरे डेटा टाइप बताया, फिर उसके बाद मैंने आपको लिंक लिस्ट डेटा टाइप बताया, ट्री या Hierarchy Data Structure या डेटा टाइप बताया, देन उसके बाद मैंने आपको एक नया इंट्रोड्यूस करा मैश, जिसमें मल्टीपल मल्टीपल पेरेंट्स हो सकते हैं, मल्टीपल पेरेंट्स हो सकते हैं। अब हमारा अगला क्या टॉपिक होगा? अब जैसा कि मैं पहले उसको Data Structure बोल रहा हूँ और फिर उसके बाद अब मैं नया चीज इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, that is a data type. तो हम इसको ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड के अंदर, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड की प्रोग्रामिंग के अंदर हम इसको एज ए डेटा टाइप भी इंट्रोड्यूस कर सकते हैं, जो कि इट्स कॉल्ड डेटा टाइप्स, ठीक है। लेकिन वो भी क्योंकि अब हम किस कंसेप्ट पे हम चल रहे हैं, हम चल रहे हैं लो कोड नो कोड पे। तो लो कोड और नो कोड पे क्या होगा, हम ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का कंसेप्ट को कम फॉर जो कंसेप्ट है वो हमारा सिर्फ फंक्शंस लेवल पे अवेलेबिलिटी होगी। अब हमारा हम कोड रीयूज का जो कंसेप्ट है, जो हमारा जो आज से पच्चीस तीस साल पुराना जो कंसेप्ट है, कोड रीयूज का जो कंसेप्ट है, हम आज की डेट में उसको सबसे ज़्यादा यूज करते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ, क्योंकि अब हम low code no code concept पे हम आ चुके हैं। अब हमारा ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में हमें बहुत ज़्यादा वाइड कोडिंग लिखनी पड़ती है, बहुत ज़्यादा प्रोग्रामिंग और कोडिंग लिखनी पड़ती है, जबकि लो कोड नो कोड के कंसेप्ट के अंदर हम रीयूज, कोड रीयूज का हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हैं। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का कंसेप्ट जो है हमारा नॉमिनल होता है, कम से कम होता है, हमें उसकी कोडिंग कम से कम करनी पड़ती है। कहाँ यूज होगा वो? सिर्फ उस फंक्शंस के अंदर कोई हमें ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड चल रहा है तो, उसके अलावा कहीं नहीं होगा। अब हमारा ऑब्जेक्ट क्या हो गया, हमारा डेटाबेस जो है ऑब्जेक्ट्स हो जाते हैं, जिसपे हम क्लासेस के फॉर्म में या मॉड्यूल्स के फॉर्म में हम उस पे ऑपरेशंस और मल्टीपल मेथड्स को कॉल करते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बोला कि अब उसमें कितने टाइप्स के आप ऑपरेशन सीख गए, Data Structure सीख गए, तो अब कितने टाइप्स के आप, आपको ऑपरेशंस पता चल गए हैं। आपको इंसर्ट ऑपरेशंस होता है, ऑलरेडी एसक्यूएल टेबल में भी इंसर्ट ऑपरेशंस होता है, अपडेट ऑपरेशंस होगा, डिलीट एलिमेंट ऑपरेशन होगा, सॉर्टिंग ऑपरेशंस होगा। और क्योंकि मैं प्रीवियसली भी बता चुका हूं कि आज के एरा में हम कोई भी डिलीट ऑपरेशन नहीं करते हैं, क्यों? हमें इनेबल डिसेबल्ड का ऑप्शन रखते हैं, तो क्योंकि हमें कभी भी कोई भी रिकॉर्ड्स की नेक्स्ट टाइम कभी भी जरूरत पड़ती पड़ सकती है, तो हम डिलीट ऑपरेशंस को हम ना ही सीखेंगे और ना ही हमें करना है, ठीक है। और सॉर्टिंग का ऑपरेशंस होता है, और भी कई सारे ऑपरेशंस आपको सीखने को मिलेंगे इन बिटवीन ऑफ डेवलपमेंट। जो डेवलपमेंट के अपकमिंग हम जब वीडियोस डालना शुरू करेंगे तो उसमें कब कहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Data Structure के और डिफरेंट ऑपरेशंस यूज होते हैं। इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.